Hello my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल Current study पर स्वागत है। दोस्तों हम बात करेंगे अप्लाइड मैथमेटिक्स थ्री के एक most important topic linear differential equation अर्थात रैखिक अवकल समीकरण। दोस्तों ये differential equation चल रहा है, इसमें बहुत आपके टॉपिक है, इसलिए एक टॉपिक को आपको क्लियर कराया जा रहा है। अभी तक मैंने आपको लगभग फिफ्टी या आपको सिक्सटी वीडियो अप्लाइड मैथमेटिक्स के अपलोड कर दिए गए। डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप सभी वीडियो देख सकते हैं। आज के इस टॉपिक का आपका लीनियर बिल्कुल क्लियर वे में सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूं, तो बहुत ही आसानी चीज़ें से आप सीख पाएंगे और सभी क्वेश्चन को आप लगा पाएंगे linear differential equation के अंतर्गत। दोस्तों इसमें बनता क्या है, ये आपका differential equation के अंतर्गत ये टाइप नंबर सिक्स है, अर्थात इसमें सिक्स नंबर का ये सिक्स टाइप का ये क्वेश्चन बनता है differential equation जो कि लीनियर होता है। तो इसमें होता क्या है कि आपका जो क्वेश्चन है, अगर क्वेश्चन आपका इस फॉर्म में है अर्थात d y by d x plus p y equal to की क्यू, अर्थात अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है तो सबसे पहले आपको लिखना होगा d y by d x plus p y equal to q, इस फॉर्म में आपको यहाँ पर इसको लिखना होगा। ओके, तो जब इसको आप लिखेंगे तब आगे के आ, मतलब इसको सॉल्व करेंगे। पहले मैं आपको बात करना चाहूँगा कि जो आपका linear differential equation होता है ये कैसे स्टेप बाय स्टेप इसको आप सॉल्व करेंगे। तो इसमें अगर हम वर्किंग की बात करें तो इसका फर्स्ट जो स्टेप होता है, फर्स्ट कंडीशन, तो सबसे पहले जैसा हमने बताया, सबसे पहले आपको लिखना होगा d y upon d x plus p y equal to q. Okay, जो भी आपको इक्वेशन दिए रहेगा और उससे ही आपको इसको कंपेरिजन करना है, d y by d x plus p y equal to q को उससे कंपेरिजन करना है। जब आप कंपेरिजन करेंगे तो आपको सेकंड नंबर पर क्या मिलेगा, p की वैल्यू मिलेगी। अर्थात मेरे दोस्त आपको जब क्वेश्चन दिया जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया गया, तो इसमें आप बताइए कि d y by upon d x से जब आप d y upon d x plus p y equal to q, इससे आप कंपेरिजन करेंगे तो यहाँ पर y है और ये वन बाई एक्स लिखा हुआ है, तो इसमें p की वैल्यू जो होगी, p की वैल्यू इसमें होगी वो आपकी p की वैल्यू होगी वन बाई एक्स। क्या होगी, वन बाई एक्स। और q की वैल्यू क्या होगी, q की वैल्यू आपकी यहाँ पर होगी, q की वैल्यू होगी आपका जो इस साइड दिख रहा है ये आपकी q की वैल्यू हो जाएगी एक्स क्यूब माइनस थ्री। तो कुल मिलाकर आपका जो इक्वेशन दिया रहेगा, सबसे पहला स्टेप आपको यहाँ पर इसको आपको कंपेरिजन करना है, उसमें से आपको p की वैल्यू और q की वैल्यू आप फाइंड करेंगे, अर्थात p q की वैल्यू प्राप्त करेंगे। देखिए स्टेप याद रखिए, क्वेश्चन बहुत आसानी से सब लग जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। तो पी क्यू की वैल्यू जब आप निकाल लेंगे तो स्टेप सेकंड में यही है दोस्त, पी का मान आपको यहाँ पर निकालना होगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर, जिससे आप कहते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर को समाकलन गुणांक। क्या कहते हैं, समाकलन गुणांक। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर की बात करते हैं तो आपका होता है integrating factor I F equal to आपको निकालना होगा, I F equal to होता है ई, ई की पावर में आपका होता है पी डी एक्स। क्या होता है, ई की पावर में पी डी एक्स। ध्यान दीजिएगा, ई की पावर में होता है इंटीग्रेशन पी डी एक्स।
इंटीग्रेटिंग फैक्टर आप निकाल रहे हैं, तो इसलिए आपको याद रहे कि इंटीग्रेटिंग मतलब ये समाकलन है। तो यहाँ पर जब इंटीग्रेटिंग फैक्टर आप निकाल रहे हैं तो I F equal to E की पावर में इंटीग्रेशन और जो आपने पी क्यू की वैल्यू निकाला है उसमें से पी को यहाँ पर रखना है और इंटू करना है डी एक्स, तो इसकी आप वैल्यू निकालेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर की, तो समाकलन गुणांक की आपको सेकंड नंबर पर आपको निकालना है। सबसे पहला स्टेप आपको उस इक्वेशन को तुलना करना है, कंपेरिजन करने के बाद आपको पी और क्यू की दो वैल्यू मिलेगी। जब पी और क्यू की वैल्यू आप मिल जाएगी तो उसके जस्ट बाद आपको यहाँ पर आपको इंटीग्रेटिंग फैक्टर आई एफ को निकालना होगा, जो ई की पावर पी डी एक्स, ये फार्मूला होता है, बस पी की वैल्यू आप रखेंगे और ऊपर इंटीग्रेशन सॉल्व करेंगे आपका आ जाएगा। ठीक है, स्टेप नंबर थर्ड जो कि आपका इंपॉर्टेंट है और लास्ट है। यहाँ पर स्टेप नंबर थर्ड ये होता है दोस्त, जब आपको आई एफ की वैल्यू इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू प्राप्त हो जाती है तो फार्मूला आपका ये होता है y into I F equal to integration Q into I F D X plus C. देखिए क्वेश्चन लगाना है, परेशान आपको बिल्कुल नहीं होना। देखिए कैसे, आपको यहाँ पर P की वैल्यू मिल गई, आपको Q की वैल्यू मिल गई और आपको I F अर्थात इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू, हमने अभी फार्मूला बताया इंटीग्रेटिंग फैक्टर का ई की पावर, ई की पावर में क्या होता है इंटीग्रेशन पी डी एक्स, तो सभी की वैल्यू मिल गई। हमें फार्मूला क्या लगाना है, हमें फार्मूला लास्ट जो लगाना है इसका y करना है इनटू y में मल्टीप्लाई किसका करना है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर का ही करना है, इक्वल टू करना है, फिर आपको इक्वल टू के बाद इंटीग्रेशन का चिन्ह, फिर आपको क्यू लिखना है और क्यू को भी किससे मल्टीप्लाई करना है, आई एफ से अर्थात इंटीग्रेटिंग फैक्टर से करना है, इंटू डी एक्स करना है और प्लस आप क्या कर देंगे, प्लस आप सी कर देंगे। थोड़ा स्पेस यहाँ पर कम है, इतना हमने यहाँ पर लिख दिया है, मतलब y करना है, फिर आपको I F से इधर भी मल्टीप्लाई करना है और इस साइड भी मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, इधर y होगा। देखिए P का यूज तो आप कर चुके हैं e की पावर पी डी एक्स में, ओके, लेकिन I Q का यूज आप नहीं किए थे, तो आपको ध्यान रखना है कि जो आपका लास्ट फार्मूला होता है उसमें आपका होता है, अर्थात लास्ट फार्मूला आपका y into Y into इधर भी I F होगा और इधर भी आपको याद रखना है कि Q इंटू आई एफ होगा। क्या होगा, Q into I F integrating factor, और इधर समाकलन का चिन्ह लगेगा, बराबर करेंगे, समाकलन का चिन्ह लगाएंगे, इंटीग्रेटिंग लगाएंगे और इधर पर देंगे इंटू डी एक्स भी करेंगे ना दोस्त, इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो डी एक्स और प्लस क्या करेंगे सी। ठीक है, तो आपको सबसे पहला कंपेरिजन करना है, ठीक है, फिर पी और क्यू की वैल्यू निकालना है, पी की वैल्यू के बाद आपको इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर इक्वल टू क्या होता है, ई की power integration P D X. ठीक है, ये आपका होता है ई की पावर में इंटीग्रेशन पी डी एक्स, जब ये मिल जाएगा तो लास्ट ये फार्मूला आपको लगाना है। चलिए मैं क्वेश्चन नंबर वन को यहाँ पर लेता हूँ और कुछ इंपॉर्टेंट इसके रिजल्ट है, इसको आप याद रख सकते हैं या फिर अभी मैं क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ तो आपको बताता हूँ। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन जैसा कि आपको यहाँ पर दिया गया, देखिए क्वेश्चन नंबर वन जो कि आपसे क्वेश्चन प्रीवियस पेपर में पूछे भी गए, आप देख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपसे क्या कर रहा है, d y upon d x plus x upon y equal to x cube minus three. अब क्वेश्चन को कैसे आप समझेंगे, तो हमने क्या कहा कि आप सबसे पहले क्या कर दीजिए, इससे आप कंपेरिजन करिए। जब आप कंपेरिजन करेंगे d y upon d x plus p y equal to q, इससे कंपेरिजन करेंगे तो आप देखेंगे ये वाई हो गया, इसका है one by x, d y upon d x हो गया, इसका तो आपका हो गया, लेकिन प्लस है पी वाई, तो प्लस पी वाई का मतलब जो plus p y upon x लिखा है ये, तो ये वाई तो आपका हो गया वाई के साथ, इसका तो मतलब नहीं है। जो पी है इसका वन बाई एक्स जो यहाँ पर लिखा है, ये आपका वन बाई एक्स जो लिखा है वो आपकी पी की वैल्यू हो गई। तो पी की वैल्यू कितनी हो गई, पी की वैल्यू आपकी हो गई, पी की वैल्यू वन बाई एक्स, ठीक है। और क्यू की वैल्यू आपकी इस साइड हो गई, क्यू की value x cube minus three, क्या हो गई, एक्स क्यूब माइनस थ्री, और पी की वैल्यू वन बाई एक्स। तो सबसे पहला स्टेप वही हमने आपको बताया, जैसा कि यहाँ पर और भी सिंपल वे में आपको लिख दिया गया d y upon d x, देखिए one by x into y equal to x cube minus three, तो इसमें से आपका वाई में मल्टीप्लाई क्या है वन बाई एक्स, तो ये आपका पी हो गया, ये आपका पी हो गया, और जो ये इस साइड है ये आपका क्यू हो गया। तो इसलिए आप इससे कब कंपेरिजन आपने किया तो पी की वैल्यू आपको वन बाई एक्स और क्यू की value x cube by three. आशा करते हैं यहाँ तक आप दोस्त समझ रहे हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं। आप कंपेरिजन कीजिए, पी और क्यू की वैल्यू आप निकालिए। जब आपको पी और क्यू की वैल्यू मिल जाती है तो आपको निकालना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर, समाकलन गुणांक। इंटीग्रेटिंग फैक्टर का आपको सिंपल सा हमने फार्मूला बताया, I F equal to, जब क्वेश्चन लगाएंगे तो फार्मूला आपको याद हो जाए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। I F equal to E की power integration P d x, ध्यान रखिएगा पी डी एक्स, ओके, क्यों नहीं होता, पी होता है। तो ई की पावर पी, पी की वैल्यू अभी जस्ट आपने वन बाई एक्स निकाला, तो वन बाई एक्स और ये आपका हो गया डी एक्स। तो, तो इंटीग्रेशन वन बाई, अभी ई को मत देखिए, ई की पावर में जो है integration one by x d x है, तो आप बताइए वन बाई एक्स का समाकलन क्या होता है, लॉग एक्स होता है। तो ई की पावर क्या हो जाएगा, ई की पावर में लॉग एक्स और बेस में ई होता है। अब दोस्त आपको पता होना चाहिए कि अगर ई की पावर में लॉग है और इंटू एक्स है, तो अगर आपका इस प्रकार है तो ये दोनों लॉग आपका जो होता है और बेस में ई है, ये दोनों ई आपके कैंसिल होंगे और ओनली बचेगा यहाँ पर एक्स, जैसा कि यहाँ पर अभी आपको सॉल्व करके दिखाया भी जाएगा। देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, इंटीग्रेटिंग फैक्टर का हमने फार्मूला बताया, इंटीग्रेटिंग फैक्टर का हमने फार्मूला क्या बताया, ई की power integration P d x, यही होता है, ठीक है, I F की वैल्यू, ठीक। तो आपको ई की वैल्यू और पी डी एक्स मतलब पी की वैल्यू कितनी है, वन बाई एक्स, क्या है, ई की power one by x into d x, one by x का क्या हो गया, लॉग एक्स। अब यहाँ पर एक्स कैसे लिख दिया गया, वही आपको यहाँ पर इस साइड में बताया गया है दोस्त कि ई की पावर अगर लिखा है लॉग एफ एक्स तो आपका इक्वल टू में एफ एक्स आएगा। अर्थात दोस्त अगर ई की पावर में लॉग कुछ भी लिखा हुआ है, लॉग आपका, यहाँ पर जैसे x था तो यहाँ पर अगर आपका एक्स स्क्वायर लिखा है तो इसका रिजल्ट कितना आएगा, इसका एक्स स्क्वायर रिजल्ट आएगा। अर्थात इसमें बेस में जो आपका इस प्रकार होता है वो आपका हट जाता है, दोनों लॉग लॉग जो बेस के ई की पावर में इस प्रकार होगा तो लॉग आपका हट जाएगा इस ई के साथ और बचेगा एक्स स्क्वायर। यहाँ पर एक्स क्यूब होता तो एक्स क्यूब आता, फोर होता तो फोर आता, ठीक है। तो बातों को समझना है बस आपको। तो यहाँ पर कुल मिलाकर इसको जब सॉल्व किया गया ई की पावर लॉग एक्स का तो एक्स ही यहाँ पर बचेगा। अब लास्ट पॉइंट आई, जब आपने I F का मान आपने निकाल लिया तो लास्ट फार्मूला जो आपका बनता था वो क्या बनता था, y इंटू आई एफ, ध्यान दीजिएगा y इंटू आई एफ, और इधर भी I F का मल्टीप्लाई है और इधर भी आपका I F, दोनों साइड में, लेकिन इधर y से मल्टीप्लाई है और उधर आपका q से मल्टीप्लाई है, इंटू डी एक्स और प्लस क्या होंगे c, ये आपका फार्मूला है। तो y की वैल्यू आप, तो y तो y रहेगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या करेंगे इंटू एक्स, तो y इंटू एक्स करेंगे, अर्थात y into x equal to करेंगे q, q की वैल्यू है आपका कितना, q की वैल्यू है एक्स क्यूब माइनस थ्री, तो x cube minus three into क्या करेंगे, इंटू आप करेंगे x, चूंकि I F की मान कितना है x, तो इंटू एक्स और डी एक्स, अब इसी का कर देंगे आप इंटीग्रेशन और आपका आ जाएगा आंसर। तो यहाँ पर देख लीजिए y इंटू एक्स किया गया, ओके, ये y हो गया, x क्या है I F का मान है, और यहाँ पर आपका क्या हुआ, यहाँ पर x क्यूब माइनस थ्री है, ये आपका q इंटू आई एफ हुआ, तो q की value x cube minus three और I F की वैल्यू आपकी x हो गया, तो x cube minus three into x equal to क्या हो गया, into d x plus c. अब यहाँ पर इसको सॉल्व आप करते हैं तो y x इंटू वाई हो जाएगा, यहाँ पर एक्स क्यूब माइनस थ्री है, x का मल्टीप्लाई कर देंगे तो x की पावर फोर हो जाएगा और यहाँ पर माइनस थ्री एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर एक्स पावर फोर का तो आप इंटीग्रेशन सभी जानते हैं, x power five upon five होगा, क्यों, क्योंकि फार्मूला आपको पता है एक्स की पावर एन डी एक्स का फार्मूला आपको पता है, एक्स की power n plus one upon n plus one plus c, तो एक्स पावर फोर है इसलिए आपका एक्स पावर फाइव, नीचे भी आपका five plus c, x power five upon five, तो इसीलिए यहाँ पर एक्स पावर फोर का क्या हुआ, x power five upon five, और ये माइनस थ्री एक्स का माइनस थ्री ही रहेगा, एक्स का आपका हो जाएगा x square by two, okay, और इस साइड में है। तो आपका जो कंप्लीट अभीष्ट जो आपका सोल्यूशन हुआ, आंसर आया, वो आपका आया x y equal to x पर five upon five minus three x square by two plus c, ये कंप्लीट आंसर। तो हमने आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं दोस्त कि सबसे पहले कंपेरिजन कीजिए, P और Q की वैल्यू निकालिए, और फिर P की और Q की वैल्यू निकालने के बाद इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालिए। जब इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाता है, लास्ट फार्मूला यही है y इंटू आई एफ, और इस साइड भी आपका I F होगा और मल्टीप्लाई इधर y से है, इधर आपका Q से मल्टीप्लाई होगा, इधर आपका इंटीग्रेशन लग जाता है और आपका dx हो जाता है और प्लस आपका c, बस इतना ही आपको करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, D y upon d x दिया है plus two i tan x equal to sine x. देखिए दोनों क्वेश्चन जो आपको यहाँ पर दिख रहे हैं दोनों सेम क्वेश्चन, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये दोनों सेम क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ा बहकाने के लिए या फिर आप ना समझ पाए क्वेश्चन को इसलिए इस प्रकार किया गया है, ठीक है। लेकिन स-, थोड़ा आपको सेट करना पड़ता है, बस आपको ध्यान देना है कि हमें इसी फॉर्म में क्वेश्चन को लाना है, d y by d x plus p y equal to क्या, क्यू। इसी फॉर्म में आपका क्वेश्चन बनना चाहिए, अर्थात नहीं बन रहा तो उसको सेट करके इधर उधर करके दाएं बाएं करके उसको आप सेट कीजिए और पी और क्यू की वैल्यू आपको लाना है इसी फॉर्म में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस पहले वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो d y upon d x, इसको आप कंपेरिजन किससे करेंगे, d y upon d x plus p y equal to किससे, क्यू से। तो यहाँ पर पी वाई है, क्या है, पी वाई, तो वाई यहाँ पर भी है, तो पी की वैल्यू कितना हो जाएगा, टू टेन एक्स। मेरे दोस्त यहाँ पर आपका d y upon d x हो गया plus p y equal to Q होता है, plus p y equal to क्या होता है, एक मिनट एक minute, plus p y equal to क्या होता है, क्यू होता है, ठीक है। और आगे d y upon d x तो हो गया, ये जो पी है वाई के साथ क्या है, टू और टेन एक्स है, तो पी की वैल्यू टू टेन एक्स हो जाएगा इक्वल टू क्यू, तो इक्वल टू क्यू में आपका साइन एक्स। तो इसीलिए यहाँ पर आपका पी का मान कितना आया, टू टेन एक्स आया और क्यू का मान साइन एक्स। क्या ये चीज़ आप समझ पा रहे हैं? बस आपको कंपेरिजन करके पी और क्यू की पहले वैल्यू निकालना है। जब आपका वैल्यू आ जाता है तो हमें निकालना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर। क्या निकालना है, इंटीग्रेटिंग मतलब I F आपको निकालना है। तो I F निकालने का आपको फार्मूला पता है कि I F equal to क्या होता है, ई के पावर पी डी एक्स, यही होता है ई की पावर पी डी एक्स, ई की power integration P D x, ये आपको लगा है समाकलन का चिन्ह। तो ई की पावर पी डी एक्स का मतलब यहाँ पर जो पी की वैल्यू है वो आपको कितना है, टू टेन एक्स, ई की पावर क्या होगा, टू टेन एक्स और आपका हो जाएगा d x, two tan x d x. अब आपको टेन एक्स का तो आपको समाकलन पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए देखिए यहाँ पर लिखा गया ई की पावर आपका क्या हो गया, ई की पावर में टू टेन एक्स, जो यहाँ पर पी है पी डी एक्स होता है, तो पी की वैल्यू आपकी टू टेन एक्स है, इसलिए हम यहाँ पर पुट करेंगे तो आपका हो जाएगा टू बाहर हो जाएगा और टेन एक्स डी एक्स हो जाएगा। अब आपका टेन एक्स का आपको डायरेक्ट फार्मूला पता होना चाहिए, अगर नहीं पता तो अब भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इसे integration tan x d x का होता है क्या, माइनस लॉग कॉस एक्स, क्या होता है, माइनस लॉग कॉस एक्स, या फिर आप लिख सकते हैं टेन एक्स को sine x upon cos x. हमें समाकलन करना है बस, अभी सब भूल जाइए, ये ऊपर वाले का आपको समाकलन करना है। तो आप बताइए टेन एक्स का समाकलन करेंगे कैसे करेंगे, sine x upon cos x लिख सकते हैं, कॉस एक्स को आप टी मान सकते हैं, कॉस एक्स को आप टी मान सकते हैं। जब इसको टी मानेंगे तो कॉस एक्स को अगर आप टी मानते हैं, कॉस एक्स बराबर अगर टी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अगर आप कॉस एक्स बराबर आप टी मानते हैं तो कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन होता है माइनस साइन एक्स, तो आपका क्या होगा, डी एक्स बराबर d t upon minus sine x, okay.
और ऊपर भी इसमें साइन एक्स है तो दोनों साइन एक्स आपके क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, नीचे बचेगा आपका क्या, वन अपान टी, और वन अपान टी का होता है लॉग टी, क्या होता है लॉग टी, और टी आप किसे माने हैं कॉस एक्स को, तो वन अपान टी होता है लॉग टी, तो आपका हो जाएगा लॉग कॉस एक्स, क्या हो जाएगा log cos x minus two, already यहाँ पर टू तो आपका ऑलरेडी बाहर था, जो आपका कॉस को आपने डिफ्रेंसिएशन किया तो उससे एक माइनस निकलेगा, इसलिए minus two log cos x. या आप डायरेक्ट इसका फार्मूला मेरे दोस्त याद रखिए कि यहाँ पर आपके टेन एक्स का डिफरेंस इंटीग्रेशन जो होता है वो टेन एक्स का आपको पता होना चाहिए, टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है क्या, माइनस लॉग कॉस एक्स, क्या होता है माइनस लॉग कॉस एक्स आपका होता है, ठीक है, माइनस लॉग कॉस एक्स आपका होता है। अगर यहीं पर बात करें माइनस लॉग कॉट एक्स की बात कर देते हैं तब, तो कॉट एक्स का डिफ्रेंसिएशन हो जाता है लॉग कॉस अपान साइन, ये होगा तो आपका साइन एक्स हो जाएगा, क्या हो जाएगा साइन एक्स, साइन। ऐसे आप याद रखिए ना, देखिए लॉग टेन एक्स आपका होता है, क्या होता है लॉग टेन एक्स, तो टेन को हम लिख सकते हैं साइन अपान कॉस, तो आपका जो आएगा, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पर हमें क्या लिखना है integration, integration, integration tan x निकालना है, तो आपको क्या हमने बताया कि इसको लिख सकते हैं साइन अपान कॉस, तो कॉस आपका जो नीचे है और कॉस का जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो माइनस साइन एक्स होता है, तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें आएगा माइनस और आपका होगा इसमें लॉग तो होगा ही चूंकि वन अपान टी के फॉर्म में रहेगा, तो minus log sine upon sine x upon cos x करते हैं तो यहाँ पर आएगा कॉस एक्स। अगर वहीं पर आपके बात करेंगे हम कॉट एक्स की, तो कॉट एक्स डी एक्स क्या होगा, कॉट एक्स डी एक्स जो आपका होता है दोस्त वो आपका हो जाता है लॉग साइन एक्स। अच्छा ऐसा क्यों, चूंकि कॉट एक्स होता है कॉस अपान साइन और जो नीचे है उसी को यहाँ पर आप लिख दीजिए लॉग साइन एक्स। ओके, यही आपका फार्मूला है। सिंपली दोस्त आपको इतना पता हो गया कि आपका e की पावर में minus two log cos x आ गया। ओके, अब इस माइनस टू को आप ये ये चूंकि आपका ये क्या है लॉग है, तो इसको पावर में आप भेज सकते हैं, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, आप पावर में भेज सकते हैं। जैसे कि m के जो आपका लिखा रहता है फार्मूला m की पावर n, मतलब n लॉग m जैसे लिखा हुआ है, तो इसको क्या लिख सकते हैं आप लॉग m की पावर n। तो वही चीज़ यहाँ पर इसको लिखा गया कि पहले ये आपका मल्टीप्लाई माइनस टू था आगे, तो इसको हमने पावर में लॉग के पावर में भेजा, तो ये आपका हो जाएगा लॉग कॉस एक्स का होल कॉस एक्स का होल पावर में माइनस टू होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये माइनस टू जब ऊपर जाएगा तो आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आगे इसको करेंगे तो यहाँ पर इस लिख सकते हैं ये कॉस का पावर माइनस टू है तो इसको वन अपान टू में लिखेंगे, वन अपान में लिखेंगे तो cos one by cos square x हो जाएगा और one upon cos square x हो जाएगा। हमने आपको वही फार्मूला फिर से बताया कि e की पावर अगर लिखा हुआ है लॉग एफ एक्स तो आपका आता है वो एफ एक्स। ध्यान रहे अगर e की पावर में लॉग एफ एक्स लिखा है तो एफ एक्स आता है। एफ एक्स का मतलब यहाँ पर कोई भी वैल्यू हो सकती है, जैसे एफ एक्स के फॉर्म में यहाँ पर है one by cos square x. अगर e की पावर में लॉग कुछ भी यहाँ पर आ जाता है, e की पावर में आता है और ये जो वैल्यू आती है वही आपका बचता है, अर्थात ये आपके जो e के, चूंकि लॉग के बेस में भी आपका यहाँ पर ई होता है, लॉग के बेस में भी क्या होता है, ई होता है, तो दोनों ये कैंसिल होते हैं, बचता है ओनली एफ एक्स। तो वही चीज़ यहाँ पर आपका होगा कि इसको हटाकर ओनली आपका इससे क्या बचेगा, one by cos square x. क्या बचेगा, देखिए ई की पावर आपका यहाँ पर ये, ये cos square x one by cos square x क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। तो अब यहाँ पर लॉग दोनों हटेंगे तो ओनली बचेगा आपका सेक स्क्वायर एक्स। मेरा कहने का मतलब आपने इसका समझा कि अगर ई की पावर में लॉग में ई की पावर लॉग एफ एक्स दिया है तो एफ एक्स होगा, एफ एक्स या तो कुछ भी हो सकता है, x square one by x square sine x cos x कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपका रहेगा इस प्रकार तो वो कैंसिल होकर ओनली जो एफ एक्स होता है साइन कॉस टेन कुछ भी रहता है या एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब वही आपका बचता है। जब आपको यहाँ पर इंटीग्रेटिंग फैक्टर मिल गया, पी क्यू की वैल्यू मिल गई, ओके। अब यहाँ पर लास्ट आपका पॉइंट हमने क्या बताया, आपको y इंटू आई एफ करना है, y into I F equal to आपको क्यू इंटू आई एफ करना है, दोनों तरफ आई एफ से मल्टीप्लाई, इधर वाई से करना है इधर क्यू से, इंटू डी एक्स और प्लस क्या करना है सी, यही आपको करना है। तो y into I F, I F का मान क्या है सेक स्क्वायर एक्स, क्या है सेक स्क्वायर एक्स, तो y इंटू आई एफ मतलब y इंटू सेक। अब दोस्त इसे आप सॉल्व कर सकते हैं आसानी के साथ। आपका हो गया y सेक स्क्वायर एक्स, ये आपका sine sec square x d x यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको आप लिख सकते हैं क्या, साइन एक्स अपान में cos x into cos x into d x plus c. Okay, यहाँ पर इसको अगर आप सॉल्व करना चाहेंगे तो सिंपली आप कर सकते हैं। देखिए इसी वैल्यू को हमने क्या लिखा, ये आपका साइन एक्स था, इसको हम लिख दिया, वहाँ पर नीचे आ गया तो आपका कॉस स्क्वायर एक्स हो जाएगा। कॉस स्क्वायर एक्स को हम दो भाग में तोड़ सकते हैं, दो भाग में इसको हम तोड़ सकते हैं, एक आपका हो जाएगा cos x into cos x, तो एक आपका sine x upon cos x आपका बन जाएगा क्या टेन एक्स, और एक आपका वन बाई कॉस एक्स जो बन जाएगा वो आपका बन जाएगा क्या सेक एक्स, तो आपका आ जाएगा इसका परिणाम क्या sec x into tan x. Okay, तो इसीलिए हम इस वैल्यू को लिख सकते हैं आप sec x into tan x और इंटू डी एक्स। ओके, अब यहीं पर यहाँ पर इसकी जो वैल्यू आई दोस्त, इसका इंटीग्रेशन आपको पता होना चाहिए, इसको सॉल्व करने पर आपका sec x into tan x है, इसका आप जब आपको पता होना चाहिए कि integration sec x into tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो इसका इंटीग्रेशन होता है सेक एक्स, क्या होता है सेक एक्स। तो यहाँ पर आपका आ गया वाई सेक स्क्वायर एक्स और इसका हो गया सेक एक्स और प्लस सी आपका कंप्लीट आंसर आ गया। या फिर आप थोड़ा और भी इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, यहाँ पर सेक स्क्वायर एक्स से आप दोनों तरफ डिवाइड कर दीजिए तो यहाँ पर आपका ये तो हट जाएगा, यहाँ पर आपका सेक स्क्वायर एक्स, यहाँ पर भी सेक स्क्वायर एक्स, एक आपका कैंसिल हो जाएगा। जब एक आपका कैंसिल होगा तो नीचे बचेगा वन बाई सेक एक्स, और वन बाई सेक एक्स को आप ऊपर भेजेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा क्या कॉस एक्स, और इधर भी ऊपर इसको भेजेंगे तो हो जाएगा सी कॉस स्क्वायर एक्स। इसमें से तो एक आपका सेक एक्स कैंसिल हो जाएगा ना दोस्त, तो इसमें आपका ओनली कॉस एक्स बचे, सेक एक्स बचेगा। जब ऊपर जाएगा सेक एक्स किसका उल्टा होता है कॉस का, तो यहाँ पर ऊपर जाएगा तो कॉस एक्स हो जाएगा। तो रिजल्ट आपका या आंसर आपका जो आया वो वाई इक्वल To cos x plus c cos square x आया। देखिए सेम क्वेश्चन आपको जो दिया गया था, दूसरा क्वेश्चन उसमें जो दिखा रहा था सेम क्वेश्चन वही दिया गया था, बस इसमें क्या है दोस्तों d y upon d x, देखिए d y upon d x यही क्वेश्चन आपको दिया गया ना, d y upon d x equal to sine x minus two y tan x. इसमें आपको थोड़ा दिमाग लगाने की ये जरूरत थी, इसमें आप समझिए इस क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है कि आपको वही चीज़ आपको निकालना है, d y upon d x plus p y equal to q से तुलना करना है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि इसको उस फॉर्म में पहले बनाइए। तो y की वैल्यू इसमें है, किसमें है, इस वाले में, तो सबसे पहले इस वैल्यू को आप उस साइड भेजिए, ठीक है, चूंकि पी वाई, वाई किधर होता है, d y upon d x की तरफ होता है, तो सबसे पहले आप इसको उधर भेजेंगे। जब इसको इधर भेजेंगे तो आपका यहाँ पर क्या होगा, आप क्या लिखेंगे, d y upon d x लिखेंगे, ओके, प्लस क्या करेंगे, minus two y tan x है तो इधर आपका आ जाएगा तो plus two y tan x हो जाएगा, ओके, और यहाँ पर आपका ओनली इधर साइन एक्स बचेगा। तो आप हमें ये बताइए क्या ये पहले इक्वेशन की तरफ नहीं दिख रहा है, d y upon d x plus two tan x equal to sine x same, तो मतलब आप यहाँ पर ऐसे नहीं बनाएंगे तो क्वेश्चन आपका सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि हमने बताया कि आपका जो फॉर्म बनना चाहिए वो d y upon d x plus p y equal to q के फॉर्म में बनना चाहिए। यहाँ पर y का मल्टीप्लिकल होना चाहिए, जो y का आपका मल्टीप्लाई होगा वही मल्टीप्लिकेशन जो होगा p की वैल्यू वो होगी, और जो इस साइड ओनली बचेगा वो आपकी q की वैल्यू होगी। तो इस फॉर्म में बनना चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ पर इसके साथ dy upon D x का कुछ मल्टीप्लाई तो उसको आप डिवाइड करिए, हटाइए, only d y upon d x होना चाहिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को और देखते हैं तो चीज़ें आपको और आसानी से समझेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पर है, यहाँ पर आप देख पाएंगे। तो हाँ एक मिनट, ये क्वेश्चन आपका किस प्रकार लगेगा, उसी प्रकार सेम सेम प्रोसेस चेंज हो चुका है ना, आपको बस यहाँ पर कुछ करना नहीं था, आपको ये माइनस टू टेन एक्स को उधर भेजना था, तो ये आपका प्लस टू टेन एक्स हो गया और साइन एक्स आपका इधर बचा ही रहेगा। मतलब जो पहला इक्वेशन जो दिया गया था सेम वही इक्वेशन है, बस थोड़ा आपको एक्सचेंज करना था, इधर उधर आपको भेजना था, ठीक है। जब आपने चेंज किया तो आपका आंसर आ गया, ठीक है। उसी प्रकार अब आप आगे जो क्वेश्चन नंबर वन अभी हमने जो इसी प्रकार जो सॉल्व किया अभी टू वाला, तो उसी प्रकार इसको भी आपको सॉल्व करना है। देखिए जैसे यहाँ पर भी आपको एक प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं, इसमें क्या डिफरेंट हो गया आगे समझेंगे। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर जैसे आपको थ्री दिया गया, cos cube x d y upon d x plus y cos x equal to sine x. तो पहले क्वेश्चन को अगर लेकर चलते हैं तो आपको हमने क्या बताया, आपको कंपेरिजन करना है d y upon d x plus p y equal to q से, ओके, इससे आपको कंपेरिजन करना है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि d y upon d x के साथ कोई मल्टीप्लाई नहीं होना चाहिए, वाई के साथ पी का मल्टीप्लिकेशन होगा, क्यू का होगा, लेकिन इसके साथ कुछ भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल अकेला होना चाहिए। इसके लिए क्या करना होगा, जैसे कि यहाँ पर आपको क्वेश्चन ये दिया गया, अब इसके साथ आपका d y upon d x के साथ कॉस क्यूब एक्स का मल्टीप्लाई है, तो सबसे पहला आपको स्टेप इसको आपको हटाना है। हटाने के लिए क्या करेंगे आप, सिंपल सा सभी से डिवाइड कर दीजिए। जब डिवाइड करेंगे या इसको इससे हटाएंगे तो इसके अपान में आएगा और इसके अपान में आएगा। जब आएगा तो आपका यहाँ पर तो बचेगा d y upon d x, लेकिन यहाँ हो जाएगा y cos x upon cos cube x, यहाँ पर sine x upon cos cube x. Okay, यहाँ पर आपका हो जाएगा दोस्तों डी वाई पर डी एक्स और यहाँ पर आपका कॉस और कॉस ये दोनों कैंसिल होंगे तो नीचे आपका बचेगा one upon cos square x और जब कॉस स्क्वायर एक्स को ऊपर भेजेंगे तो आपका हो जाएगा y sine square y sec square x, चूंकि सेक जो होता है कॉस का उल्टा होता है तो वाई सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा। यहाँ पर आपका कैंसिल करेंगे तो नीचे आपका क्या आएगा, यहाँ पर तो कैंसिल होगा ही नहीं। ओके, यहाँ पर आपका कैंसिल होगा ही नहीं तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप कर सकते हैं ये दोस्त कि साइन एक्स अपान एक आप कॉस ले लीजिए, साइन अपान आप एक कॉस ले लीजिए और एक जो आपका one by cos square x बचेगा इसमें से उसको आप ऊपर भेज दीजिए तो आपका हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। तो ये आपका हो जाएगा साइन अपान कॉस एक आपका टेन हो जाएगा और टेन एक्स और एक आपका जो बचा है वो आपका हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। ओके, क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। तो इसको आप सॉल्व करेंगे sine x upon cos cube x को तो आपका आ जाएगा tan x into sec square x. तो आपको क्या मिल गया, अब यहाँ पर आपको जो मिला, अब ये आपका d y पर d x plus p y equal to q के फॉर्म में ये इक्वेशन आपको मिल चुकी है। यहाँ पर आप नहीं लगा सकते थे वो इक्वेशन या कंपेरिजन नहीं कर सकते थे क्योंकि यहाँ पर अभी d y upon d x के साथ मल्टीप्लाई में है, इसको आपको हटाना ही होगा। ठीक है, ये सदैव ध्यान रहे कि single d y upon d x वहां पर होना चाहिए, उसके साथ कोई नहीं होना चाहिए। ठीक है, वो अकेला अपना सही है। तो यहाँ पर d y upon d x ये जो अब आया इससे आपको कंपेरिजन करना है। जब आप इससे कंपेरिजन करेंगे तो यहाँ पर आप y का फैक्टर क्या पाएंगे, सेक स्क्वायर एक्स। तो p की वैल्यू क्या हो जाएगी सेक स्क्वायर एक्स, और इस साइड में जो भी बचता है वो आपके q की वैल्यू होती है, इसमें कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। तो q की वैल्यू हो जाएगी आपकी tan x into sec square x. कोई दिक्कत? अब तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए दोस्त, क्योंकि y का मल्टीप्लिकेशन सेक स्क्वायर एक्स हो गया और इधर आपका होता है q, तो p और q की वैल्यू हो गई। तीसरा स्टेप हमने बताया इंटीग्रेटिंग फैक्टर अर्थात IF की वैल्यू। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर का फार्मूला क्या बताया, e के पावर आपका होता है पी डी एक्स। क्या होता है, e के पावर में होता है पी डी एक्स। तो e का पावर, पावर में पी डी एक्स मतलब e की पावर, मतलब हमने क्या बताया, e की पावर में, एक मिनट, e की पावर का मतलब आपका e, e की पावर पी डी एक्स का मतलब हुआ e की पावर, e की पावर क्या है दोस्त, यहाँ पर आपका p की वैल्यू है sec square x, P D x मतलब सेक स्क्वायर एक्स और डी एक्स। अब आप हमें ये बताइए integration sec square x d x का इंटीग्रेशन क्या होता है। इसीलिए मैं कह रहा था दोस्त आपको बेसिक फार्मूले याद होने चाहिए, नहीं क्वेश्चन बिल्कुल नहीं लगेगा, ठीक है, परेशान आप रहेंगे, तो बेसिक फार्मूले आप याद कीजिए। तो यहाँ पर integration sec square x d x का आपका होता है टेन एक्स। क्या होता है, टेन एक्स, और टेन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स। दोनों उल्टे हैं, ठीक है, डिफ्रेंसिएशन इंटीग्रेशन एक दूसरे के विपरीत हैं, बस आपको ये ध्यान रखना है। तो सेक स्क्वायर एक्स का क्या होता है, टेन एक्स, तो ई की पावर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ई की पावर आपका हो जाएगा टेन एक्स। क्या हो जाएगा, ई की पावर आपका यहाँ पर टेन एक्स हो जाएगा और प्लस सी। तो इस प्रकार आपको यहाँ पर I F की वैल्यू ई की पावर टेन एक्स आपको मिल गई। आशा करते हैं ये चीज आपने समझा होगा। लास्ट फार्मूला सभी को आपको पता है क्या होता है, y इंटू आई एफ क्या होता है, y into I F equal to यहाँ पर क्या होता है q into I F. Multiply दोनों तरफ I F का करना है, इधर y से I F को करना है, इधर q को I F से करना है।
into d x और प्लस क्या सी। ओके, ये आपका फार्मूला है। तो हमने क्या किया, y into I F, y into I F, I F की वैल्यू ई की पावर टेन एक्स, तो y into tan x equal to e की पावर, यहाँ पर अब क्या होगा, y into tan x हो गया। ओके, अब यहाँ पर क्या करना है, I F into Q, तो I F की वैल्यू तो फिर से आप रखेंगे ई की power tan x integration e की power tan x into Q, Q की वैल्यू आपका क्या है, tan x into sec square x into d x. ये आपकी किसकी वैल्यू है, यहाँ पर I F की वैल्यू है। ठीक है, तो ये I F की दोनों वैल्यू हमने पुट किया, इधर आपने y की वैल्यू को पुट किया, इधर आपने q की वैल्यू को पुट किया। ये आपका होता है फार्मूला, एक बार आप याद करिए, चीजें लग जाएंगी। अब बात यहां पर ये आती है दोस्त, अब सिंपली इसको आपको करना है इंटीग्रेशन, लेकिन ध्यान रहे यहां पर आप इस साइड में देख रहे होंगे तो इंटीग्रेशन थोड़ा बड़ा हो गया, तो इसको थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा, अर्थात इसको हल करके तब आंसर आपका आएगा। तो यहां पर आपको लिखा है इंटीग्रेशन ई की power tan x tan x into sec square x d x. तो आप सोचिए इसका हम कैसे इंटीग्रेशन सॉल्व करेंगे। तो सबसे बेस्ट तरीका है आप tan x को t मान लीजिए। क्या मान लीजिए, tan x को t। थोड़ा हमने इसको क्या किया, i मानकर इसको एक साइड लिख लिया। अब इसको जब सॉल्व कर लेंगे इसका परिणाम आ जाएगा, तो यहाँ पर आप फिर पुट कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इसको मान लिया, इस पूरे वैल्यू को i मानकर इधर सॉल्व करते हैं। तो चलिए थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, इसका, इसका कितना आएगा इंटीग्रेशन, ये चीज़ निकालते हैं। तो e की power tan x into tan x sec square x है। तो सिंपली सबसे पहले इसमें सबसे सिंपल तरीका, आपको tan x को क्या मानना है, t मानना है। सबसे पहले आपको क्या मानना है, tan x बराबर आपको t मानना है, और tan x का डिफ्रेंसिएशन आप करेंगे तो sec square x dx होगा, इक्वल टू क्या होगा, dt होगा। ये चीज आएगा आएगा। अब यहां पर आप देखिए, जब हम यहां पर सेक tan x को t मानेंगे तो sec square x d x equal to यहां पर dt होगा, ये टी एक्स नहीं होगा dt होगा, आप सही कर लीजिए। Sec square x d x equal to d t. यहां पर ये जो वैल्यू आई है ये किसके बराबर है, यहां पर ये वैल्यू इसके बराबर, अर्थात यहां पर हम लिख सकते हैं dt, यहां पर टी है, इसको सही करिए, ठीक है, यहां पर लिख सकते हैं dt, और ये e की पावर आपका हो जाएगा क्या, t, चूंकि हमने tan x को माना है t, तो e की पावर आपका क्या हो जाएगा, e की पावर t हो जाएगा, और tan x है तो tan x को तो हमने t माना है, इंटू टी हो जाएगा, और इसकी जगह पूरे के जगह पर आपका डिफ्रेंसिएशन आपने किया तो इसकी जगह पर आपका हो गया dt, ठीक है, क्या हो गया dt। तो e की पावर क्या हो गया, t into t into d t. यहां पर आप देखिए तो यहां पर i equal to आपका, इसको आपने क्या किया, इसको tan x को t मान लिया, तो t को जैसे ही आप मानेंगे तो ये आपको मिलेगा। क्वेश्चन को सॉल्व करिए, थोड़ा प्रैक्टिस आप भी कीजिए तभी मजा आएगा, ठीक है। क्वेश्चन को लगाइए ज़्यादा से ज़्यादा, तब आप समझ पाएंगे कि आपको दिक्कत कहाँ आ रही है या क्वेश्चन किस टाइप के बन रहे हैं। ऐसे आप नहीं समझ पाएंगे, क्वेश्चन आप भी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है दोस्त। जैसे मैं वीडियो अगर बता रहा हूँ, आपको वीडियो के माध्यम से समझा रहा हूँ, तो आप भी कोशिश करें कि हमारे साथ क्वेश्चन को पूरा लगाने की कोशिश करें। अगर आपको आ रहा है तो आपकी तैयारी बेहतर है, अगर नहीं आ रहा तो तैयारी कीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है।
चलिए यहाँ पर आपका हो गया आई की वैल्यू हो गई। अब आई का यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड का क्या आप इंटीग्रेशन जानते हैं, जिससे आप हिंदी में बोलते हैं खंडसा समाकलन, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए फर्स्ट और सेकंड कैसे मानकर करते थे, आपको पता होना चाहिए। अगर हम टी को यहाँ पर फर्स्ट मान लेते हैं और यहाँ पर इसको किसको, यहाँ पर इसको सेकंड मान लेते हैं, इसको आप सेकंड मान लेते हैं, तो सिंपली यहाँ पर आप कर सकते हैं। जैसे कि आपको फार्मूला क्या पता है, सबसे पहले यहाँ पर आप करेंगे टी इंटीग्रेशन ई की power t d t minus integration, फिर आप करते हैं क्या d y by d x लिखते हैं, d y by d x करेंगे किसका, टी का, तो टी का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, मतलब d y by d t लिखेंगे इंटू टी करेंगे, फिर आप इंटीग्रेशन लगाते हैं और इसका करेंगे ई की power t into d t का, ठीक है। अब यहाँ पर टी का वन हो जाएगा, इसका इंटीग्रेशन ई की पावर टी ही होगा और फिर से इंटीग्रेशन का बाहर लगा ही हुआ है, फिर आपका डी टी हो गया माइनस इधर आपका टी हो गया। देखिए ई के पावर टी मतलब ई के पावर टी कहें या ई के पावर ई एक्स कहें, ई के पावर एक्स में इसका इंटीग्रेशन हो या फिर आप डिफरेंशिएशन हो उसका वही रहता है, उसमें कोई चेंजिंग नहीं होती है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो ई टी इंटू ई की पावर टी हो गया और इधर भी इंटीग्रेशन ई की पावर टी का करेंगे तो फिर से ई की पावर टी ही मिलेगा। तो कुल मिलाकर आपको जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, वो टी इंटू ई की पावर टी माइनस ई की पावर टी प्लस सी आपका यहाँ से आएगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे इसका जब फर्स्ट सेकंड करेंगे तो I equal to T into E के पावर टी माइनस ई के power t plus c, first और सेकंड रूल लगाइए, यही सेम आएगा। ओके, जब इतना आप कर लेंगे तो यहाँ से ई की पावर टी आप कॉमन ले सकते हैं, तो हम I equal to लिख सकते हैं ई के पावर टी कॉमन लेने के बाद अंदर बचेगा t minus one plus c. अब यहाँ पर आप टी किसको माने थे, टी आपने माना था। देखिए क्वेश्चन थोड़ा बड़ा इसलिए हो रहा, बड़ा नहीं हो रहा, बस समझने की जरूरत है कि क्यों ऐसा किया जा रहा है। भाई ये कैलकुलेशन है यहाँ पर और कुछ नहीं है, कैलकुलेशन थोड़ा है। तो यहाँ पर आपका क्या, आपने टेन एक्स किसको माना था, टी को माना था, तो यहाँ पर टी जहाँ जहाँ पर है वहाँ पर टेन एक्स रख दीजिए। तो यहाँ पर आप रखेंगे तो ई की पावर यहाँ पर आपका टी है तो ई की पावर टेन एक्स हो जाएगा, यहाँ पर टी माइनस वन है तो टेन एक्स माइनस वन हो जाएगा प्लस सी। ये किसकी वैल्यू आपने निकाला, आई की वैल्यू। अब आई की वैल्यू कहाँ रखेंगे, यहाँ पर आप पूरा इंटीग्रेशन आप यहाँ पर वैल्यू रख दीजिए और इसके बराबर आपका आंसर आ जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका हो गया ई की पावर, ई की power tan x into y equal to E की पावर जो आपने इसको अभी सॉल्व किया, अभी इसको आपने सॉल्व जो किया, आई की वैल्यू आपने निकाला, उसी वैल्यू को हम यहाँ पर पुट कर रहे हैं। वाई इंटू ई की पावर टेन एक्स तो ऑलरेडी है, y इंटू ई की पावर टेन एक्स हो गया, और इस साइड में आपने जो भी आई की वैल्यू निकाला है ई की power tan x into tan x minus one plus c, इसको हमने लिख दिया और आपका डायरेक्ट यहाँ पर आंसर आ गया y इक्वल टू ई की पावर टेन एक्स, ये दोनों आपके कैंसिल हो जाएंगे और आपका आंसर आ जाएगा y equal to tan x minus one plus c into E की पावर माइनस टेन एक्स। ये आपका कंप्लीट आंसर। आप क्या कर सकते हैं, ई की पावर टेन एक्स से दोनों को आप डिवाइड कर सकते हैं, तो यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो ये अपान में आ जाएगा, इसीलिए c इंटू ई की power t minus tan x, ये आपका कंप्लीट इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ये कंप्लीट क्वेश्चन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आपको वन और टू, ये मैं कहूँगा दोनों आपके क्या हैं, ये दोनों क्वेश्चन आपके सेम है, बस आपको समझने की यहाँ पर ज़रूरत है कि ये क्वेश्चन किस प्रकार से है। मेरे दोस्त जब आप यहाँ पर कॉस स्क्वायर एक्स देख रहे हैं, आप कॉस स्क्वायर एक्स से आप कर दीजिए क्या, डिवाइड। जैसे ही आप यहाँ पर कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा one upon cos square x. समझ रहे हैं हमारी बात को आप। यहाँ पर कॉस स्क्वायर एक्स को आप डिवाइड करिए तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपका रहेगा, यहाँ पर d y upon d x बचेगा, और यहाँ पर आपका जब नीचे में आएगा तो one upon cos square x ऊपर भेजेंगे क्या आ जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स आ जाएगा, ऊपर भेजेंगे सेक स्क्वायर एक्स, और यहाँ पर आपका नीचे आएगा कॉस स्क्वायर एक्स जब आएगा तो आपका नीचे होगा sine x upon cos x, तो साइन ये तो टेन ऑलरेडी है, और ये सेक स्क्वायर एक्स जब ऊपर आपका जाएगा कॉस तो ऊपर हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, अर्थात tan x into sec square x हो जाएगा। आप देखिए क्या आपका यही फार्मूला बन रहा था, तो सेम जो ये आपको इसको सॉल्व करेंगे तो पहले के फॉर्म में ही आपका आएगा, बस क्वेश्चन आपको दिया गया इस प्रकार से, मतलब हमने आपको क्या कहा, कुछ नहीं आपको देखना, बस इतना आपको देखना है कि भैया हमारा d y upon d x plus p y equal to q के फॉर्म में इक्वेशन है या नहीं। अगर नहीं है तो उसको जो d y upon d x के साथ है उसको तुरंत आप क्या करिए, अगर इंटू में है तो डिवाइड करिए और इसके साथ मल्टीप्लाई में है तो उसको क्या करिए, डिवाइड करिए, या फिर आपका डिवाइड में है तो मल्टीप्लाई करिए। कुल मिलाकर d y upon d x के साथ कोई वैल्यू इसके साथ नहीं होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर कॉस क्यूब है, कॉस स्क्वायर एक्स है, इसको तुरंत हटाइए, ठीक है, और सॉल्व करेंगे आपका कंप्लीट यहाँ पर आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्त आपके स्क्रीन पर है, x x log x d y upon d x plus y equal to two tan x. इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हमने आपको क्या बताया कि अगर जो d y upon d x के साथ है मल्टीप्लाई में, उसको सबसे पहले आप हटा दीजिए, सबसे पहले आप हटा दीजिए। हटाने का मतलब यहाँ पर क्या होगा, इसको आप डिवाइड कर दीजिए सभी से, दोनों से डिवाइड कर दीजिए। तो यहाँ पर जो आपका ये इक्वेशन है इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो आपका इससे तो हट जाएगा, इसमें आ जाएगा वाई अपान में, वाई अपान में एक्स लॉग एक्स, ओके। और यहाँ पर क्या होगा, जब यहाँ पर आपका आएगा, यहाँ पर आएगा एक्स लॉग एक्स, तो यहाँ पर क्या होगा, लॉग लॉग कैंसिल हो जाएगा, बचेगा टू अपान एक्स। मेरा दोस्त आपको यहाँ पर एक्स लॉग एक्स से सभी डिवाइड करना है, तो यहाँ पर तो ऑलरेडी लॉग एक्स है, तो log x log x cancel हो जाएगा, जो वन अपान एक्स रहेगा वो आपका टू बाई एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर आपका ये बचेगा। क्या आप बताइए, आप d y upon d x plus p y equal to q से कंपेरिजन इसका तुलना कर, कर सकते हैं? बिल्कुल, क्योंकि उस फॉर्म में बन चुका है, ये d y upon d x हो गया, ये आपकी पी की वैल्यू हो गई इंटू वाई हो गया, इक्वल टू क्या होगा, क्यू। तो यहाँ पर आप कंपेरिजन जब करते हैं, इस वैल्यू से कंपेरिजन करेंगे तो पी की वैल्यू आपकी ये हो गई, ओके, पी की वैल्यू क्या हो गई, ये आपकी पी की वैल्यू हो गई, क्यू की वैल्यू टू बाई एक्स जो आप देख रहे हैं, क्यू की वैल्यू हो गई टू बाई एक्स। तो पी और क्यू दोनों की वैल्यू आपको यहाँ पर प्राप्त हो चुकी है।
जब दोनों की वैल्यू आपको प्राप्त हो गई तो आपका सेकंड स्टेप क्या होता है, पहला स्टेप तो आप कंपेरिजन करेंगे, उसमें से पी और क्यू की वैल्यू प्राप्त होगी। सेकंड स्टेप होता है इंटीग्रेटिंग फैक्टर अर्थात आई एफ का मान ज्ञात करना। आई एफ होता है ई की पावर क्या होता है पी डी एक्स, ई की पावर पी डी एक्स, तो ई की पावर पी और ई की पावर में पी का मतलब आपका यहाँ पर क्या है x log x into d x, ये आपको यहाँ पर इसकी वैल्यू दी गई, ई की power one, integration one upon x log x d x. ये आप देखिए यहाँ पर जो आपकी वैल्यू है इंटीग्रेटिंग फैक्टर की, ठीक है, यहाँ पर आप देखिए इंटीग्रेटिंग फैक्टर की बात करें तो integration one upon x, integration d x upon x log x, ये आपके पी की वैल्यू है, वही चीज़ हमने पुट कर दिया। अब सिंपली यहाँ पर लॉग एक्स को आप टी मान सकते हैं। देखिए सॉल्व करने की बात कर रहे हैं कि ऊपर वाले इस पार्ट को कैसे सॉल्व करेंगे, तो वन बाई एक्स को आप लॉग एक्स को आप टी मान लीजिए। लॉग एक्स को जैसे आप यहाँ पर टी मानते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, ये डी एक्स हो जाएगा, लॉग एक्स का होता है one by x equal to क्या होगा डी टी, इक्वल टू क्या होगा डी टी। तो डी एक्स की जगह पर आप क्या लिख सकते हैं, डी एक्स की जगह पर लिख सकते हैं आप, ये एक्स उधर जाएगा तो एक्स डी टी हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर डी एक्स की जगह पर लिखेंगे x d t, x d t upon में एक्स है, अपान में एक्स है चूंकि ऑलरेडी, और लॉग एक्स को आपने माना है टी, तो टी एक्स एक्स का आपका कैंसिल हो जाएगा और इंटीग्रेशन में बचेगा डी टी अपान टी, तो वन बाई टी आपका हो गया इंटीग्रेशन का क्या होता है लॉग टी, क्या होता है लॉग टी। तो वही चीज यहाँ पर लिखा गया ई की power integration d t upon t, t को आप मानेंगे क्या, लॉग एक्स को आप टी मानेंगे, जब डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो आपका लॉग एक्स का होगा वन बाई एक्स, तो डी एक्स बराबर एक्स डी टी होगा, डी एक्स बराबर एक्स डी टी होगा, तो एक्स डी टी हो गया और यहाँ पर आपका एक्स है तो एक्स है, नीचे आपका लॉग एक्स को आपने टी माना, एक्स एक्स कैंसिल हो गया, डी टी अपान टी हो गया। अब यहाँ पर जो डी टी अपान टी है तो ई की पावर इंटीग्रेशन में आपने किया डी टी अपान टी और वन अपान टी होता है लॉग टी, क्या होता है लॉग टी, तो ई की पावर में हो गया लॉग टी। अब आपको पता है कि अगर आपका ई की पावर, हमने कितनी बार बताया, ई की पावर अगर आपको कुछ भी लिखा है, ई की पावर में लॉग है और आगे टी लिखा है, एक्स लिखा है, वाई लिखा है, जेड लिखा है, कुछ भी लिखा है, यहाँ पर जो लिखा है वही आपका रिजल्ट है। अर्थात यहाँ पर इसका क्या आता है, टी आता है। सदैव ध्यान रखिए बेस में ई होता है, इसके लॉग के बेस में ई होता है, इसलिए यहाँ पर आपका टी आता है। और टी को आपने क्या माना है, टी को आपने यहाँ पर माना है टी को लॉग एक्स, इसलिए टी की वैल्यू आ गई लॉग एक्स। तो इसका क्या आया आई एफ, अर्थात इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपको लास्ट में मिला लॉग एक्स। अब लास्ट फार्मूला क्या यहाँ पर लगता है, फिर से बताइए, लास्ट फार्मूला यहाँ पर आप क्या लगाते हैं, लास्ट फार्मूला आप लगाते हैं वाई इंटू आई एफ, क्या y into I F equal to integration Q into I F plus into d x और प्लस क्या सी, दोनों तरफ आई एफ का मल्टीप्लाई है, इधर वाई से और इधर क्यू से, ओके, और into d x plus c आपको करना है। तो आप यहाँ पर कर सकते हैं, यहाँ पर आप कर सकते हैं वाई इंटू आपका क्या हो गया आई एफ, वाई इंटू क्या हो गया आई एफ, आई एफ की वैल्यू क्या हो गई दोस्त, आप देखिए वाई इंटू आपका आई एफ, आई एफ की वैल्यू आपने लॉग एक्स निकाला तो वाई इंटू आई एफ हो गया इक्वल टू, इक्वल टू आपको क्या बताया हमने, वाई इंटू आई एफ आपका होता है, एक minute, y into I F equal to P into I F, P नहीं Q into I F, P तो यूज हो चुका है ना, जो नहीं, नहीं यूज हुआ उसे यूज करना है, Q into I F. चलिए जाने दीजिए, लिख नहीं जा रहा सही से, चलिए ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ, y इंटू आई एफ हो गया इक्वल टू क्यू, क्यू की वैल्यू आपकी कितनी है, क्यू की वैल्यू आप देखिए टू बाई एक्स है, कितना है टू बाई एक्स, तो हमने टू को बाहर कर दिया, यहाँ पर वन बाई एक्स लिख दिया, into log x, into log x into क्या किया log x I F into आपका क्या हो गया डी एक्स। मेरे दोस्त फार्मूला आपको पता है, y into I F is equal to Q into I F into D X plus क्या सी। तो यहाँ पर क्यू आपकी है कितनी वैल्यू टू बाई एक्स, तो टू बाहर कर दिया, वन बाई एक्स अंदर है, into I F, I F की वैल्यू लॉग एक्स है तो लॉग एक्स को मल्टीप्लाई किया, इंटू डी एक्स लिखा। अब यहाँ पर अगर आप लॉग एक्स को टी मानते हैं, चूंकि इसका हम करेंगे ना इंटीग्रेशन अब करेंगे, तो इंटीग्रेशन में अगर आप लॉग एक्स को यहाँ पर टी मान लेते हैं तो आपका क्या हो जाता है लॉग एक्स का वन बाई एक्स, मतलब डी एक्स बराबर आपका बचेगा वन बाई एक्स इस साइड में आ जाएगा तो एक्स डी टी हो जाएगा, और एक्स डी टी हो जाएगा तो डी एक्स बराबर आप ध्यान रखिए कितना आपको मिला एक्स डी टी मिला, डी एक्स बराबर ध्यान रखिए एक्स डी टी मिला। अब यहाँ पर आपका टू है, टू है, ये वन बाई एक्स है, ठीक है, लॉग एक्स को आपने टी मान लिया और एक्स बराबर अभी डी एक्स बराबर हमने क्या निकाला एक्स डी टी निकाला, ध्यान दीजिएगा। अब एक्स एक्स दोनों हो जाएंगे कैंसिल और बचेगा ऊपर टी डी टी, और अगर एक्स है और एक्स डी एक्स मतलब यहाँ पर टी डी टी जैसे लिखा है तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा टी स्क्वायर बाई टू, चूंकि टी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो टी स्क्वायर बाई टू और इनटू में भी बाहर टू है, टू टू कैंसिल हो जाएगा और बचेगा क्या आपका टी स्क्वायर। आपने किसको टी माना, आपने टी माना लॉग एक्स को, इसलिए आपका हो जाएगा टेन एक्स का होल स्क्वायर और प्लस सी आपका कंप्लीट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर आप देख सकते हैं टेन एक्स का होल स्क्वायर प्लस सी इस क्वेश्चन का कंप्लीट आंसर। तो आपने क्या समझा, यहाँ पर आपको लॉग एक्स को टी मानना था, बस इसके बाद सॉल्व करेंगे आपका आंसर। तो यहाँ पर मैं फिर से एक बार आपको स्टेप बता देता हूँ कि पहला स्टेप आपका यही है कि सबसे पहले आपको d y upon d x plus P Y equal to Q से आपको क्या करना है, कंपेरिजन करना है। वहां से आप दो चीज आपको मिलेगा, एक पी की वैल्यू एक क्यू की वैल्यू आपको क्या करना है फाइंड आउट करना है, अर्थात दो वैल्यू पी और क्यू को निकालना। अगर ये इक्वेशन इस फॉर्म में नहीं है तो आप बनाइए, अर्थात d y upon d x के साथ कोई भी मल्टीप्लिकेशन में नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान रहना चाहिए। जो है उसको आप तुरंत यहाँ से हटाकर यहाँ पर नीचे इसके भेज दीजिए और सॉल्व करिए। पी और क्यू की वैल्यू आपको मिल जाएगी इसको कंपेरिजन करने के बाद। इसके जस्ट बाद जब पी की वैल्यू मिल जाएगी तो आपको निकालना है I F का मान, अर्थात इंटीग्रेटिंग फैक्टर, जिसका फार्मूला होता है ई की पावर पी डी एक्स। क्या होता है ई की पावर पी डी एक्स। कुछ दिक्कत नहीं, ई की पावर में करेंगे, पी की वैल्यू अभी पी और क्यू की वैल्यू जो आपने निकाला उसमें से पी को उठाकर यहाँ पर रखेंगे, इंटू डी एक्स कर देंगे और आपको इसको सॉल्व करेंगे, I F का मान आ जाएगा। लास्ट फार्मूला इसमें का linear equation, linear differential equation का लास्ट फार्मूला है वाई इंटू आई एफ। क्या है y into I F equal to Q into I F.
इंटू क्या होता है डी एक्स और प्लस क्या होता है सी, प्लस क्या होता है सी। यही आपका यहाँ पर इस क्वेश्चन का यहाँ तक आपका कंप्लीट इसका आंसर यही प्रकार निकाला जाता है। इसी प्रकार आपको सॉल्व करना है और आपका कंप्लीट आंसर। आशा करते हैं वीडियो आपने यहाँ तक देखा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय हिंद आप जरूर लिखेगा अगर वीडियो यहाँ तक आपने देखा है। धन्यवाद।